तो गाइस आज की इस वीडियो में यार हम लोग अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं इंस्टा 360 कैमरा 360 वाला एडिशन से क्योंकि मेरे पास गोप्रो था तो इसलिए मैंने सिर्फ 360 एडिशन लिया है अगर आप लोग के पास गोप्रो नहीं है तो भाई इसमें थोड़ा पैसा और लगा करके जो है आप लोग ट्वीन एडिशन ले सकते हो दोनों में क्या-क्या खासियत हैं वह इस वीडियो में जानेंगे तो यहां पर बॉक्स में सारा कुछ स्पेसिकेशन मेंचन किया गया है और 360 कैमरा जो होता है भाई काफी सारे वीडियो में आप लोग देखते लेंशन आते हैं तो यह 360 एडिशन है और जो ट्वीन एडिशन साथा उसमें क्या है भाई कि आप 360 वाला लेंस को जो है लगा सकते हो और साथी साथ उस लेंस को खोल के भाई आप 4K जो है व्लॉगिंग अगर करते हो तो वह लेंस भी आप लोग अटैच कर सकते हो तो यह फाइदा है लेकिन मेरे पास गोप्रो था तो मैंने सिर्फ 360 वाला ही किया और अगर आप लोग चाहें तो ट्वीन एडिशन भी और कर सकते हैं इसे यहार हम लोग अन्बॉक्स कर लेते हैं और काफी सही पैकेजिंग की गई है तो यहाँ पर पूरा कुछ स्पेसिफिकेश अब मिल जाएगी तो वहाँ आप लोग चेकाउट कर सकते हैं तो यह इसे अन्बॉक्स कर लिए फटा-फट से हम लोग यार इसे बाहर निकाल लेते हैं तो यह है नहीं पर लिखा हुआ है और यहां पर लिखा हुआ है 1R और यह जो है डिट हो जाता है आपके लेंस आप लोग जो है वो attach कर सकते हैं आपको 4K lens मिलेगा उसमें 60fps तक suit कर सकते हैं और यहां पर जो है बाई काफी सही चीज है यह 360 वाला जो है काफी सही है और काफी amazing videos निकलती है और anti-shake से यह मतलब जो shake वगेरे होगा तो उसमें जो है आपकी footage वगेरे खराब नहीं होगी और आप लोग जो है माइक वगेरे भी attach करना चाहें तो इसके साथ cable वगेरे लगा के माइक वगेरे भी attach कर सकते हैं अगर आप लोग twin editions लेते हैं vlogging वगेरे करते हैं तो काफी सही है यहां पर इसकी battery मिल जाती है battery मुझे काफी सही लगी आप लोग चाहें तो external battery भी ले सकते हैं बट यह एनफ है यार 360 मुझे सिर्फ कुछ शॉट्स लेने रहते हैं तो उसके लिए यह एनफ है तो यहां पर मैं इसे यार फिट कर देता हूं और यहां पर मैंने इसे जो है यह लगा दिया है अब यहां पर यह 5.7K तक जो है वह पैनरोमिक वीडियो शूट करता है और 4K 60fps तक वाइड एंगल लेंस से जो है यह शूट कर पाता है तो काफी सही चीज है और इसका जो अप्लिकेशन से 360 करके आता है वह एन्रोइड पर भी एवेलेबल है और आयस पर आप इसली उसमें एडिट वगेरे कर सकते हैं उपर में जो है पावर बटन मिल जाता है लोगो तो आप लोग इसे ऑनकर सकते हैं देख लिआ यहाँ पर मैंने ऑनकर लिया और सिंप्ली क्लिक करके जो है आप लोग फोटो जो है वहाँ यहाँ पर जोए क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर at यहां पर देख सकते हैं 5.7 जो है 25 fps तक कर सकते हैं 4k 30 fps तक और यहां 100 यह सारा कुछ यहां पर mention किया गया है तो 360 वीडियोज आप इससे काफी आसानी से shoot कर सकते हो और काफी कम price में भी आप लोगों को मिल रहा है क्योंकि इसका जो twin editions आ चुका है तो यह वाले की price थोड़ी बहुत जो है नीचे आ गई है और यहां पर आप लोगों को जो है invisible selfie stick के लिए mount वगएरे भी मिल जाता है साथ ही साथ यहां पर आप लोगों को एक टाइप C cable मिल जाता है charging के लिए जो काफी सही है और यहां पर जो है lens cover है यह lens के उपर में लगा के रखना आपके lens के उपर में basically लोग पढ़ते नहीं है बढ़ आप लोग चाहें तो इसे भी जो है read कर सकते है और सारा कुछ detail वगएरे जो है इसमें mention किया गया है कि water के अंदर कितना वो रह पाएगा या अगर पानी वगएरे लग गया तो क्या है इस application काफी सही है भाई तो आप लोग के लिए मैं एक review भी लेकर आऊंगा काफी ही जल्द फिलहाल इस वीडियो का कुछ samples मैं आप लोगों को दिखा देता हूं और link मैं नीचे दे दूँगा description में तो वहाँ पर जाकर भी आप लोग जो है वो check out कर सकते हैं मुझे personally ये camera काफी सही लगा तो आप लोग simply on off कर सकते हैं memory card लगा सकते हैं काफी सही camera है तो इसकी कुछ samples जो है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूं जो लोग ने हैं चैनल पर चैनल को subscribe ज़रूर कर दिजएगा So guys ये video sample इसी 360 camera से shoot हो रही है और भाई थोड़ा background को avoid कीचेगा क्योंकि घर पे वीडियो शूट कर रहा हूं तो इसलिए अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक करते चैनल को subscribe ज़रूर कीचेगा मिलते हैं आप से ऐसी interesting वीडियो में जब तक के लिए टेक के और